Good morning to all the viewers. This video is about the indifference curve analysis. यानी इसको शॉर्ट फॉर्म में हम लोग कह सकते हैं कि IC Analysis के बेसिस पे ये वीडियो बनाया गया है। यानी IC Analysis का पूरा एक पूरा कंप्लीट स्ट्रक्चर जो है वो इस वीडियो में है, आपको देखने को मिल जाएगा। अब हम देख लेते हैं कैसे कैसे क्या क्या चीज़ें हैं। तो IC Analysis के बेसिस पे ये किया गया है। अब पहला हम देख लेते हैं कि कैसे ये स्टार्ट हुआ है। तो सबसे पहली बात, जो IC पढ़ा जाता है वो हमारा पढ़ा जाता है Ordinal Approach में, यानी कि IC का हमारा जो पूरा का पूरा स्टडी किया जाता है वो किया जाता है हमारा Ordinal Approach में। अब Ordinal Approach में क्या बोला जाता है कि Ordinal Approach में बोला जाता है कि जो हमारा, अ, यूटिलिटी है, यूटिलिटी को हम ऑर्डिनल नंबर्स में कर सकते हैं मेजर, यानी ऑर्डिनल नंबर जो होंगे उसमें हम इसको मेजर कर सकते हैं, अदरवाइज मेजर नहीं की जा सकती यूटिलिटी। जैसे कि हमारा जो दूस-, जो पहला वाला था, जो पहला वाला था उसमें जो है हमारा वो था कि, अ, कार्डिनल अप्रोच में कार्डिनल नंबर्स में हो सकता था, लेकिन यहाँ पे Ordinal Approach में ऑर्डिनल नंबर्स में ये करके होगा। तो यहाँ पे हम देख लेंगे पहले कुछ कंडीशंस यहाँ रखी गई हैं कि consumer equilibrium में कब होगा वो हमको देखना है। तो पहले तो कंडीशन हम देख लेते हैं कि कंडीशंस क्या-क्या रखी गई हैं। तो कुछ एक कंडीशंस हैं इसमें, जैसे कि पहली कंडीशन हमारी रखी गई थी कि the budget line जो होगा वो बजट लाइन, जिसी को प्राइस लाइन भी बोलते हैं, should be tangent to IC, यानी ये क्या होना चाहिए, टेंजेंट होना चाहिए। जो IC आप है किसी भी IC से टेंजेंट हो जाए, जिस पॉइंट पर टेंजेंट होगा उसी पॉइंट को हम कंज्यूमर का equilibrium पॉइंट, अ, मान लेंगे। दूसरा है हमारा कि IC should be convex, यानी IC जितनी भी ICs होंगी वो हमारी कॉन्वेक्स होनी है। तीसरा हम कह सकते हैं कंज्यूमर शुड बी रैशनल, यानी कंज्यूमर जो होगा हमारा वो रैशनल प्राणी होना चाहिए, इरेशनल नहीं होना चाहिए। मतलब, मतलब कि जो वो सेटिस्फैक्शन उसको जनरली मिलता है वो सेटिस्फैक्शन उसको बराबर गेन हो रहा हो। उसके बाद चौथा और सबसे इम्पोर्टेंट जो है हमारा कि M R S X Y should be equal to P X upon P Y. इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है कि slope of I C, M R S को ही स्लोप ऑफ IC बोलते हैं, slope of IC is equal to, uh, slope of price line. ये स्लोप ऑफ प्राइस लाइन होता है, तो दोनों ये इक्वल होने चाहिए, प्राइस लाइन और बजट लाइन दोनों कह सकते हैं। तो ये दोनों जहाँ पे इक्वल होगा वहाँ पे भी consumer equilibrium में रहेगा, यानी ये चार पाँच केसेस जो लिखेंगे चारों पांचों कंडीशंस को फुलफिल करने के बाद ही कंज्यूमर हमारा equilibrium में होगा। तो हम देख लेते हैं consumer equilibrium को किस तरीके से हमको डिटरमाइन करना है। सबसे पहले इसके लिए तो हमको ज़रूरत पड़ेगी एक diagram की। अब एक diagram को हम देख लेते हैं किस तरीके से है diagram. ये हमारा है diagram. अब इस diagram में जो है बड़ा diagram थोड़ा बनाना पड़ता है इसके लिए, क्योंकि काफ़ी, अ, पेचीदा सा diagram है। फिर यहाँ हम नीचे ले लेंगे एक्स गुड्स, यहाँ ले लेंगे वाई गुड्स।
अब हम इसमें आईसीज को, डिफरेंट टाइप के आईसीज को हम डिटरमाइन कर लेंगे, ड्रॉ कर लेंगे, उसके बाद देखते हैं क्या क्या है। पहला आईसी हमने ड्रॉ किया आईसी नंबर वन, ये दूसरी आईसी हमारी हो गई आईसी नंबर टू, ये तीसरी आईसी हो गई हमारे आईसी नंबर थ्री। अब तीन आईसीज हो गए, तीनों आईसीज जो हैं वो अलग-अलग पार्ट का सेटिस्फेक्शन कंज्यूमर को प्रोवाइड करेंगे, ये तो आप जान ही रहे हैं, ये हमारी बात पहले भी इसके पहले वाले वीडियो में हमने बता चुका है। अब हम देखेंगे कोई भी एक प्राइस लाइन जो कि इससे टच करती हुई जाती है, तो एक हम प्राइस लाइन ले लेते हैं या बजट लाइन जिसको आप बोल सकते हैं, जो कि टेंजेंट के रूप में यहाँ पे हम देख रहे हैं ये ए बी, यानी ए बी जो प्राइस लाइन है ये इसको यहाँ पे टेंजेंट हो रही है, तो ये इसको हम पार्ट मार्क कर देंगे ई, तो ये हमारा हो जाएगा। यानी हम कह सकते हैं कि ये हम अगर इसको ऐसे मार्क कर लें तो ये और ये नीचे मार्क कर सकते हैं, तो ये हमारा सपोज ओ पी है, ये ओ क्यू है, तो ओ क्यू क्वांटिटी वाई का जब वो खाएगा और ओ पी क्वांटिटी जब वो एक्स का खाएगा, then the consumer will be in equilibrium. अब ये तो हो गया हमारा डायग्रामेटिक एक्सप्लेनेशन। अब इसको थोड़ा और अच्छे से हम समझते हैं कि क्या है ये। तो सबसे पहली बात आप ये समझ लीजिए कि जो हमारा ये आईसी हमने ड्रॉ किया है, इसमें हमने पहले ही पढ़ा है कि इसका आईसी का फीचर होता है कि higher IC gives higher satisfaction, यानी कि हमारा जितना ज़्यादा आईसी पे हम जाएंगे, higher IC gives higher satisfaction, यानी वो हमको सेटिस्फैक्शन जो है ज़्यादा देगा। पहली बात तो ये है, ठीक। अब इसी क्रम में हम देखेंगे जब कि जो ज़्यादा आईसी पे हम जाएंगे, ज़्यादा सेटिस्फेक्शन जब हमको मिलेगा, तो that means what कि when the consumer will move from IC one to IC two and IC two to IC three, then he will get more satisfaction in IC number three. यानी सबसे ज़्यादा हाईएस्ट सेटिस्फेक्शन उसको हाईएस्ट क्वांटिटी और कहाँ मिलेगा उसको आईसी नंबर थ्री पे। लेकिन क्योंकि हम जानते हैं कि बजट हमारे पास लिमिटेड है, हमारा दूसरा कंडीशन भी है यहाँ पे कि बजट भी है हमारे पास, एक सीन लेके चलना है ना कि हम ऐसा थोड़ी कि गुड्स को चूज़ ही कर लेंगे, लेकिन उसके साथ साथ हमारे पास उतना पैसा भी होना चाहिए उसको देने के लिए। तो इसीलिए हम बजट लाइन भी ड्रॉ करते हैं कि भाई हम, क्योंकि बजट लाइन बताता है कि दो गुड्स को किस तरीके से हम डिस्ट्रीब्यूट करें, तो दोनों को जो हम ड्रॉ करते हैं तो ये हमारा इस पॉइंट पे यहाँ का जो कॉम्बिनेशन होगा, जैसे हर पॉइंट पे कॉम्बिनेशन हम लोग बताएं ना कि आईसी पे जो है हर पॉइंट पे कॉम्बिनेशंस होते हैं और जो कि इक्वल सेटिस्फैक्शन देते हैं कंज्यूमर को। सपोज यहाँ ए पॉइंट है, यहाँ बी पॉइंट है, यहाँ सी पॉइंट है, यहाँ डी पॉइंट है, यहाँ पे लास्ट में, तो चार पॉइंट का आईसी बना हुआ था हमारा। अब इस चार पॉइंट के आईसी में जो सी वाला पॉइंट था, सपोज यहाँ पे कोई भी कॉम्बिनेशन होगा दस और बीस का होगा, यानी दस हमारा वाई गुड्स का और बीस हमारा एक्स गुड्स का, यानी ये जो है कंज्यूमर बाई कर सकता है अपने लिमिटेड इनकम में, यानी ये जो कॉम्बिनेशन होगा इसको वो अपने बजट में बाई आराम से कर सकता है। तो मेन इसमें इस पूरे अप्रोच में यही समझना है कि किस तरीके से कंज्यूमर इक्विलिब्रियम में होगा या किस तरीके से कंज्यूमर इसको बाई करेगा। अब यहाँ पे हमको देखना है, पहला तो हमारा हो गया बजट लाइन शुड बी, हमने ऊपर लिखा है ना बजट लाइन टेंजेंट वाला, तो वो तो हमने बता रखा।
अब हम जो दूसरा हमारा आईसी शुड बी कॉन्वेक्स, अब आईसी जो है कॉन्वेक्स होगी तभी ये किसका टेंजेंट बनेगा, क्योंकि कॉन्केव आईसी का टेंजेंट अलग हो जाएगा और ये कॉन्वेक्स आईसी का टेंजेंट अलग हो जाएगा। तो दूसरी बात, तीसरी बात हमारी क्या है कि कंज्यूमर शुड बी रैशनल, यानी कंज्यूमर जो होगा वो रैशनल होगा। चौथा और सबसे इंपॉर्टेंट बात जो उसमें लिखा गया था वो था हमारा कि आईसी जो हमारा एमआरएस होगा उसके बारे में बताया गया था कि एमआरएस एक्स वाई जो होना चाहिए वो प्राइस रेशियो के बराबर होना चाहिए। इसको प्राइस रेशियो भी कहते हैं, स्लोप ऑफ प्राइस लाइन भी कहते हैं, ये दोनों इक्वल होना चाहिए। अब देखिए, अब इसको समझ लेते हैं थोड़ा डीप में कि एमआरएस क्या होता है। तो एमआरएस मतलब होता है delta Y upon delta X, ये हमने पढ़ा ही था एमआरएस का। और ये इक्वल किसके होने चाहिए, तो P X upon P Y के, यानी कि जो चेंज इन वाई गुड्स होगा और change in upon Y goods और एक्स गुड्स जो होगा वो प्राइस रेशियो के, दोनों गुड्स के प्राइस रेशियो के बराबर होना चाहिए, तब जाके हमारा स्लोप प्रॉपर बैठेगा और कंज्यूमर हमारा इक्विलिब्रियम होगा। अब जबकि हम ये बात कह रहे हैं कि भाई एमआरएस वाला बात है, तो एमआरएस को किस तरीके से डिटरमाइन करेंगे, यानी एमआरएस क्या होगा, तो स-, हम लोग शेड्यूल के बेसिस पे एक पहले भी देखे थे कि एमआरएस किस तरीके से निकलता है। तो हमने यहाँ पे एक्स गुड्स सपोज ले, ले लिया है, यहाँ पे हमने वाई गुड्स ले लिया, यहाँ पे हम एमआरएस लिख देते हैं, फॉर्मूला आपको पता ही है। अब हम देख लेते हैं, अब यहाँ पे क्या हो जाएगा, सपोज हमने यहाँ पे लिया एक दो तीन चार, यहाँ पर लिखा तीस। अब एमआरएस आपको पता है, एमआरएस हमेशा डिमिनिश करना चाहिए, ये आईसी की इसका प्रॉपर्टी आईसी का कि एमआरएस जो होना चाहिए वो हमेशा डिमिनिश होगा, तभी आईसी आपका कॉन्वेक्स होगा। तो अब ये डिमिनिश करते हुए हम दिखा लेंगे इसको, ये हो गया हमारा पच्चीस, अब ये हो गया हमारा ट्वेंटी वन, इसको हम नाइनटीन लिख देते हैं। अब एमआरएस पहला हमारा कुछ नहीं निकलेगा, दूसरा एमआरएस कितना निकलेगा, नीचे वाले में से ऊपर वाला माइनस करेंगे तो पाँच हो जाएगा, और यहाँ से हम माइनस करेंगे तो one is equal to five, फिर यहाँ से यहाँ हो जाएगा फोर और one is equal to four, यहाँ से यहाँ हो जाएगा, यहाँ से यहाँ हो जाएगा three, one is equal to three, यहाँ टू ही होगा, सॉरी टू हो जाएगा, तो टू और वन हो जाएगा, फिर इधर हो जाएगा टू। तो यहाँ पे हमको देखने को मिला है कि एमआरएस हमारा पर्टिकुलरली फाइव फोर टू, यानी एमआरएस हमारा टोटली डिक्रीजिंग ऑर्डर में है। डैट मीन्स कि ये आईसी हमारा, सॉरी ये शेड्यूल हमारे कॉन्वेक्स आईसी का शेड्यूल है, ये तो क्लियर हो गया। अब इसके बाद इस आईसी में किस तरीके से प्राइस रेशियो का कॉम्बिनेशन होगा। अब सपोज कर लेते हैं कि जो प्राइस ऑफ एक्स था वो था दस रुपया, प्राइस ऑफ वाई था वो था बीस रुपया, तो या इसको बीस ले लेते हैं, इसको, इसको दस कर लेते हैं। अब हमारा जो इसका रेशियो निकल रहा है वो हमारा निकल रहा है कितना, जब रेशियो निकालेंगे हम इसको अपॉन करेंगे तो ये निकलेगा कितना, ten upon twenty is equal to two. तो अब ये, अब जो एम आर एस आना चाहिए, यानी एम आर एस किस जगह पे इक्वल है, तो इस diagram में आपको देखने को मिल रहा है, जैसे यहाँ पर लिखा हुआ फॉर्मूले के बेसिस पे कि एम आर एस इक्वल होना चाहिए P X upon P Y के। तो अब एम आर एस जो है अब एम आर एस हमारा ये यहाँ पे होना चाहिए। अब यहाँ पे हम देख रहे हैं कि एम आर एस हमारा आया है टू इस पे, यानी फोर और नाइनटीन कॉम्बिनेशन पे हमारा एम आर एस आया हुआ है टू, और वहीं पे हमारा प्राइस रेशियो भी जो हमने प्राइस जो ये लिया हुआ था ये भी हमारा आया हुआ टू। तो यानी इस जगह पे, यानी by consuming four units of X and nineteen units of Y the consumer will be in proper equilibrium. ये मैं आपको पूरा एक्सप्लेनेशन के साथ, numerical के साथ मैंने आपको बता दिया कि जहाँ पे कंज्यूमर यानी जो ओ एक्स है, यानी ओ सॉरी ओ पी जो कमोडिटी होगा, जैसे diagram में हमने ओ पी ड्रॉ किया ये वाला, ये हिस्सा जो है, तो ये ओ पी जब खाएगा एक्स गुड्स का और ओ क्यू जब खाएगा वाई गुड्स का, then only the consumer will be in equilibrium. अब ये होगा कितना ओ पी और ये कितना होना चाहिए, तो ये होना चाहिए फोर एंड नाइनटीन, यानी फोर यूनिट्स कह लो या फोर पीसेस कह लो या जो भी हमने लिया है वो हम कह लेंगे। फोर किसका खाएगा वो, तो एक्स का ओ पी क्वांटिटी होगा फोर और वाई का होगा नाइनटीन। इतना जब वो कंज्यूम करेगा then वो उसको पे भी कर सकता है, यानी जो उसको लिमिटेड इनकम है, यानी ये जो बीस रुपये के हिसाब से और ये दस रुपये के हिसाब से था, इसको ये पे भी कर पाएगा ईजिली और इसके बेसिस पे ये पूरी तरीके से सेटिस्फाइड कंज्यूमर हो जाएगा। अब ये पूरा हम करते क्यों हैं, तो बस हमको करना इसलिए क्योंकि हमको पता लगाना है कंज्यूमर equilibrium पॉइंट, तो यही इसीलिए ई पॉइंट जो होगा हमारा ये हो जाएगा consumer equilibrium पॉइंट, क्योंकि at this point the consumer will be in equilibrium, full equilibrium. यहाँ पे हमारे सारे केसेस, सारी चीज़ें जो हैं कन्फर्म और क्लियर हो गई कि यहाँ पे हमारा consumer equilibrium में होगा। ठीक, तो एक बार फिर समझ लीजिए कि Ordinal Approach में इसको पढ़ा जाता है। इसमें पहली चीज़ होगी कि बजट लाइन, इसका कंडीशन होगा budget line should be tangent to IC. दूसरा कंडीशन होगा आईसी शुड बी कॉन्वेक्स। तीसरा हो गया कि कंज्यूमर शुड बी रैशनल। चौथा हो गया हमारे X Y should be equal to P X upon P Y. IC को हम लोग बोलते हैं स्लोप ऑफ आईसी और slope is equal to slope of price line. ये सारी चीज़ें हो जाएंगी। उसके बाद हम क्या करेंगे, उसके बाद हम अपना आईसी एक schedule के, schedule के लिए साथ आप ड्रॉ कर सकते हैं या आप जनरल आईसी। हमको ये पता है कि जब कंज्यूमर हायर आईसी पे जाएगा तो हायर सेटिस्फेक्शन उसको मिलेगा, इसलिए वो हमेशा चाहेगा कि हम आईसी नंबर थ्री पे सर्वाइव करें। लेकिन क्योंकि उसके पास इनकम लिमिटेड है तो वो इनकम को वो पे करने के लिए यहाँ तक उसको इनकम रहना चाहिए या इस इन सब बंडल्स को खाने के लिए, इन सब कॉम्बिनेशन को कंज्यूम करने के लिए, लेकिन उसका इनकम लिमिटेड है, इस वजह से वो इनकम प्रिवेल नहीं कर रहा है, उसको अलाउ नहीं कर रहा है कि वो यहाँ पे इस आईसी नंबर थ्री के कॉम्बिनेशन को खा पाए। खाने को आईसी नंबर वन को खा सकता है अपना लिमिटेड इनकम में, लेकिन वो उसको सेटिस्फैक्शन जो देंगे वो कम देंगे। तो इस वजह से वो जाएगा आईसी नंबर टू पे, और आईसी नंबर टू का कौन सा कॉम्बिनेशन, तो आईसी नंबर टू का ये जो सी वाला कॉम्बिनेशन है, ये सी वाला कॉम्बिनेशन उसको देगा maximum satisfaction with his limited income, और यहाँ पे कंज्यूमर हमारा जो हो जाएगा पूरी तरीके से सेटिस्फाइड हो जाएगा। तो यही टॉपिक हमारा बचा हुआ था लेसन नंबर टू consumer equilibrium में, यानी ये टॉपिक हमने कवर कर लिया। अब हमारे पास कोई इसका टॉपिक रिलेटेड नहीं है। तो अब हम जब देखेंगे नेक्स्ट टॉपिक तो हम देखेंगे डिमांड के लिए कि डिमांड हमारा क्या है, डिमांड से रिलेटेड चीज़ें हम देखेंगे अपने नेक्स्ट वीडियो में। So Hope you are enjoying the videos and thank you for watching this videos.